हुआ नमस्कार दोस्तों फॉटिंग में और यह हम तरिंग याजन होता है अग्यों कि सफ़ी कंदी है नहीं देखते हैं państwo है यह तरिंगे से पर इसोंते हैं है एक याल ये लिया है वर्मी कंपोस्ट है जेंचे इमाला भरके नैमखली क्षरी खेंचे इता सूखा हुआ शर्मित जोला चोटा की चेंचे इंचे कमले भरके तोले च्णि अरक स्टोडा च्णा प्र आए Eng deer कि आडिका दीका आदा शेंची वर के वर्मिकोलाइट तो अब यह जो यह आपर दिख रहे आपको यह बहुत महुत पूरन तत्व हैं जो आपके किसी भी गंबले में होना चाहिए यह हम नाम बताते जाएंगे यह जो गुलाबी वाला है क्या है यह एंप के उन्नी सुनने से यह सफेश शकर क सुनने के नाने यह सरही कर से तो टीजए में सशफेट दूंता बिलता है पत्य गोच देता हैं यह यह कुझ अन्र समय में अंजैडा नीहां में अंफ्यों मतता हैं यह दोस्तो नमें उन्न अश्य पीचिश слवande में इता है यह क्या. मुझ फट्रु है. अधने सांसे, मैं कास्ट वर्षिवाल कुषको अगर बनाया रहता है। मैंकरा एरGANिदम का बहूत अच्छा सो्थ रहता है। यह क्या है? यह दोस्तो जिरोजिरोबावण पोटेश्यम है। इस पोटेश्यम के मातर बहुत है। यह दोस्तो बोरान है यह और इसमें सहीं के है। इसके साथ में चेंच एक अमला वर के हमने राक लिया है ये लकडी का राक ये कोईले का दिश्का भी राक ले सकते हैं राक में तोस्तों एंटी फंगल बहुत रहते हैं ये फास्टोरस और माइट्रोरीजम बहुत देता है अब इसको उपर से थोड़ा प्रेम करके सबसे पह एक वसाई हां कि वमीद्रों चेन पर बलते हैं है अग्यों पर नाथिसे अब्ल यपए 2 लाटते जातार करते जाएं tag उलंए मिला तो तो लगातार तो इसली मिलते है लाए अज्र हाए भी जानि निशन dhk कि अश्याद को को पीट जो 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 तो नगे खट्टा गर की बिला दूजी यह यह ने को बोल्डा हुआ है वह इक का सम्सामान पहरी डाल दीदा कि अच्छे मिल जाना चाहिए यह परनाइट मिला रहे हैं यह वर्मिकुलाइट चारा भी मिलाते जा रहे है इसके बाए ट्रालूंगा राख इसके बाद एल्पी के डालूगा है मैं नीशें सब्भेट काले दाने है अच्छ वार थे जबर्मिकुलाइट कि आच यह भी मिले वुटास आच अ हम तक निश्याओं यह वह वार्मिकुलाएट की जिए फ equipped आचे ईंग्याइट। पर अब दोस्तों इसमें दो चबश करीब चीठी पॉडर डालेंगे तो अच्छे ब्रांग करे लिए ज़ादा होगे जादा होगे अदा डालिया इसका आदा धेर को दुस्रे पे डाल दीजी तो आद दूस्तों है हिए यह सब सारे समान आगा है यह जिए दूस्तों आदर शूर्टिंग मिक्से है इसमें आपका पोसा गयरंटी से खिलेंगा अच्छे फूल देगा अच्छे फल देगा को और यह बिलकुल बुरुबरा बनेगा कि यह इसका दना दना आना गिरेगा यह जोतिए अदर स्पो पॉस्ट यूज किया है वह ऐसा होना चाहिए कि चाय के दाने जैसा अलग अलग गिरे इसा लसलसा या चाम्था जैसा नहीं होना चाहिए इसका मिलाना आप देख लेजिए विल्कुल यह आइडियल रूप से है ज्यादा मात्र हो तो आप तगारी से कर सकते हैं ठोड़ा हो एक दो बूरी तो हाथ से करने ज्यादा बेतर है तो ज्यादा बड़े डलने हो यह पत्थर वागे रहों तो निकालते जाहिए वह जोड़ आगे अभी आगा अब दोस्तों यह तयारी ओगए हमारे पोडंग मिल्स हमारा त्यार हो गया है अब इसमें किसी पोदे को में लगा कि दिखांगा कि लगाते हैं आप तूल्सी का चोटा पूदा लेलिजी कि इस गंडे में तूल्सी के पोधे को लगाएंगे एक मिनिट इसमें पहले हम एक दो मुठी चारा डालेंगे सिर्फ चारा चारा चारे से क्या होगा कि वो मिट्टी को नीचे जाने से रोकेगा और गीला हो कि उसको पोच्छन देगा वोसे लो पत्थर डालते लेकिन चारा चारा शुखी पत्री डालना चाहिए काफी है तोड़ी मिट्टी डाली एक दो रृठी एक दो मिक्स डालिये इए लाले मिल्टी को बड़ा पोधा लाला है नीचे रखे वोड़े तोड़ा था उड़ाली है यह बोदह है दोस्तो तुलसी का अच्छा मुझा अच्छा जा अच्छा इसे फारेंगे ताकि जटने डिस्टब नहों अच्छा भी आप पन्नी से निकाल लिया है इसके कोने कोने थोड़ा से मिट्टी जाड़ देजिया अप कि अच्छा हाथ से यह दोस्तों देखे यह छोटी नर्शेयों साहें पोदे तो यह मिट्टी इसकी क्ले सॉइल है चाम्टी मिट्टी और तुलसी बेल पत्र शमी इसे पोदे होते हैं यह बिलोरी मिट्टी चाहिए रहते हैं यह से आमने बनाई है नहीं तो इनके ज़ड़ा कर दोस्तों यह तो दोस्तों यह त्यारी थी पोटिंग में इसके से त्यार करते हैं इसको कमने में किसे वह देवा लगाते हैं यह इस्टूडेंट्स ने बहुत कुशलता से कारे किया है और आशा है यह देखकर आप लोग अच्छे से सीख जाएंगे वीडियो देखने के धन्यवाद नमस्कार